Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़ आज मैं शेयर करूंगी इस ब्यूटीफुल सी ड्रेस की कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो स्टेप बाय स्टेप बहुत ही आसान तरीके से। ये हमने full flair umbrella palazzo बनाया है और साथ में हमने ये kurti डिज़ाइन की है। तो kurti को मैंने ट्रायंगल लेस और गोटा पट्टी से डिज़ाइन किया है। तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। तो गाइज़ ये kurti बनाने के लिए मैंने पाँच मीटर georgette fabric लिया है और साढ़े चार मीटर मैंने सैंटून फैब्रिक लिया है अस्तर के लिए यानी लाइनिंग के लिए। आपके पास अगर इस तरह की कोई प्लेन साड़ी है तो आप ये ड्रेस उस प्लेन साड़ी से भी बना सकते हैं और लाइनिंग के लिए कोई सा भी फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं। तो पाँच मीटर में से मैंने तीन मीटर अपने प्लाज़ो के लिए कट कर लिया है। तो सबसे पहले हम अपना प्लाज़ो कट करेंगे। तो यहाँ पर फैब्रिक को हमने ओपन करना है और इस तरह से देखिए ये हमारा फैब्रिक डबल फोल्ड है और आप स्क्रीन पर मेजरमेंट देख सकते हैं प्लाज़ो का रेडी जो मेजरमेंट है, इसी को फॉलो करते हुए हम अपना प्लाज़ो बनाएंगे। तो हमने इसको इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेना है। तो ऐसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लिया है। देखिए यहाँ से हमारी फोर लेयर है, ओपन साइड है और ये फोल्डेड साइड है और यहाँ से भी हमारा ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है जिसमें प्लाज़ो में जॉइंट आएगा। अब इस कॉर्नर से हमने अपने प्लाज़ो की कमर का मेजरमेंट लेना है यहाँ से। तो फ्रेंड्स कमर का मेजरमेंट के लिए हमने अपने हिप का मेजरमेंट लेना होता है। जो भी हमारा हिप है यानी हमारा हिप 42 इंच है, उसको हमने फोर से डिवाइड करना है, जो हो गया 10.5 इंच। तो हमारा 10.5 इंच है। इसके बाद हमने इसमें तीन इंच प्लस करने हैं, जो 13.5 इंच हो गया। अब इस तरह से हमने इंची टेप को रख लेना है और इंची टेप को हमने थोड़ा गोलाई से रखना है ऐसे और यहाँ पर मार्क कर देना है। अब ओपन साइड से इंची टेप को ऐसे रखना है ऊपर से और नीचे से इंची टेप को हमने घुमाते जाना है और कर्व शेप में मार्किंग करती जानी है इस तरह से। तो पहले डॉट डॉट करके हमें मार्किंग करनी है, उसके बाद हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा 13.5 इंच बिल्कुल परफेक्ट है। इसके बाद हम इसको डार्क कर लेंगे और देखिए जो हमने डार्क मार्क किया है उसके ऊपर हमने इंच, एक इंच ऊपर की तरफ रखना है और अपने प्लाज़ो की लेंथ लेनी है। अब इसी तरह से हमने अपनी कमर की गोलाई पर एक इंच ऊपर की तरफ रखना है और नीचे से जितना भी हमने अपना रेडी प्लाज़ो चाहिए उतना ही लेना है, एक्स्ट्रा नहीं लेना है, क्योंकि एक इंच हमने ऊपर की तरफ निकाल दिया है जो हमारी एक इंच की बेल्ट आ जाएगी। तो हमारा रेडी प्लाज़ो उतना ही होगा जितना हम मार्किंग लगा रहे हैं। तो ऐसे आप देख सकते हैं नीचे साइड में जो हमारा फैब्रिक कम पड़ रहा है तो यहाँ पर जॉइंट आएगा इस तरह से।
इस तरह से मार्किंग करने के बाद हम इसको डार्क कर लेंगे ऐसे। अब जो हमने कमर की साइड से मार्किंग की है उससे हाफ इंच ऊपर की तरफ हम कट करेंगे। ये हमारा हाफ इंच सीमिंग अलाउंस है। इसके बाद हमने जो नीचे की मार्किंग है उस पर कट कर लेना है। अभी जो हमारा नीचे की तरफ से फैब्रिक बचा है वो हमने इसको इस यहाँ से जॉइंट कर देना है। तो ऐसे देख सकते हैं आप, कटिंग हमारी हो चुकी है। अब जो हमारा फैब्रिक कम पड़ रहा है हमने इसको इस तरह से यहाँ से रख देना है और इस पर हमने पिन लगाकर सेट कर देना है। तो पिन लगा दी है हमने इस तरह से। अब इसको हम आगे की तरफ टर्न कर लेंगे। तो देखिए हमें दिख गया है कि यहाँ से हमने इतना कट करना है। तो मैं मार्किंग करके आपको अच्छे से क्लियर कर देती हूँ। तो ऊपर वाली लेयर हमारी यहाँ तक है, तो हमने ये यहाँ से कट करना है, यानी इतना जॉइंट हमारा प्लाजो में आएगा। तो गाइज़ यहाँ पर हमारा जो फैब्रिक है उसकी विड्थ कम थी, तो इसलिए हमारा ये जो जॉइंट आया है। अगर आपके फैब्रिक की विड्थ ज़्यादा होगी तो ये जॉइंट नहीं आएगा। तो देखिए इस तरह से ये हमारा जॉइंट आया है। तो इसको हमने इस तरह से यहाँ से रखकर इसको सीधा सिल देना है और इसी तरह से हमने अपने ये दूसरा वाली लेयर भी यहाँ से मिला देनी है और सीधा करके सिल देना है। इसके बाद हम अपना क्रॉच मार्क करेंगे। तो देखिए यहाँ से हमने एक इंच इस तरह से हमारा तेरह इंच कमर का साइज़ था, तो एक इंच हमने ऊपर की तरफ निकालना है और तेरह इंच पर मार्क करना है अपने क्रॉच की लेंथ के लिए। इसके बाद अंदर की तरफ हमने तीन इंच पर मार्क करना है यहाँ से, और इस मार्किंग को सीधा कर देंगे और इसके अंदर हमने अपने क्रॉच की गोलाई दे देनी है। तो ऐसे गोलाई देने के बाद अब हम अपना क्रॉच कट कर लेंगे। इस तरह से कट कर लिया है हमने। अब देखिए इसकी हम लाइनिंग कट करेंगे। तो ये हमारा थर्टी एट इंच फैब्रिक है। डबल फोल्ड करके अब इसको हमने इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पर हमने लाइनिंग की जो लेंथ ली है वो एक इंच कम ली है, यानी ये हमने थर्टी एट इंच लिया है। और जो इसकी विड्थ है वो लगभग ट्वेंटी इंच है और यहाँ से ओपन साइड है और ये हमारी फोल्डेड साइड है। अब जो हमने प्लाजो कट किया है अपना जॉर्जेट में, उसको हमने कमर की साइड से इस तरह से ऊपर की तरफ मिला के रख लेना है और जो क्रॉच वाला हिस्सा है उसको थोड़ा सीधा करके ऐसे रख लेना है। कमर की साइड से हमने जॉर्जेट वाले फैब्रिक को इसके बराबर मिला कर रखना है और इसके यहाँ से हमने मार्किंग कर लेनी है और ये इनर लेग वाली मार्किंग को हमने फ्री हैंड से इस तरह से कर लेना है। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है।
अब देखिए नीचे की तरफ से हमने यहाँ पर दो इंच पर मार्क लगाना है और फ्री हैंड से इसकी गोलाई दे देनी है। अब इसी पर हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे इनर जो लाइनिंग वाला फैब्रिक होगा उसके कॉर्नर नहीं लटकेंगे। इसके बाद हमने इसको स्टिच करना है। तो देखिए ये हमारा जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है वो डबल फोल्ड है। अब यहाँ से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हम सिलेंगे। तो ये दोनों क्रॉच को हमने सेम इसी तरह से सिलना है और इसी तरह से हमने अपने जॉर्जेट वाले क्रॉच को सिल लेना है। तो लीजिए क्रॉच हमारे इस तरह से सिल चुके हैं। इसके बाद हमने इसको यहाँ से इस तरह से ओपन करना है। अब ये दोनों लेग हमारी अलग-अलग हो गई हैं। अब इसकी हमने इनर लेग में फिटिंग लगा लेनी है यहाँ से। इसके बाद हमने इसका जो बॉटम है उसको डबल फोल्ड कर लेना है दोनों का। इसके बाद हमने देखिए ये जॉर्जेट वाला हमारा प्लाजो है उसको सिल लिया है और नीचे जो जॉइंट है वो भी लगा लिए हैं। तो ये इसके हमने क्रॉस सिल लिए हैं, इसको भी हमने इस तरह से ओपन करना है और इसकी भी इनर लेग में हमने फिटिंग लगा लेनी है यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद जो इसका बॉटम है उसको हमने सिर्फ सिंगल फोल्ड करना है रॉन्ग साइड में इस तरह से, इससे ज़्यादा फोल्ड नहीं करना। तो देखिए अस्तर वाले प्लाजो की हमने इनर लेग की फिटिंग लगा ली है और बॉटम की भी हेम कर लिया है। इसके बाद हमने जो हमारा जॉर्जेट वाला प्लाजो है उसकी भी इनर लेग की हमने फिटिंग लगा ली है और नीचे से सिंगल फोल्ड कर लिया है। इसके बाद हम अपने प्लाजो को राइट साइड में टर्न करेंगे जो हमारा जॉर्जेट वाला प्लाजो है। और अब हमने अपने अस्तर वाले प्लाजो को लेना है। आप ये प्लाजो को यानी अस्तर वाले प्लाजो को राइट साइड में भी रख सकते हैं और रॉन्ग साइड में भी। इसके बाद इसकी दोनों लेग हमने इसके इस तरह से अलग-अलग पास करनी है और ऐसे हमने दोनों के क्रॉच एक दूसरे के सामने रखने हैं इस तरह से। अब यहाँ पर हम पिन लगाकर सेट कर देंगे तो दोनों क्रॉच एक दूसरे के सामने आने चाहिए। इसी तरह से हमने ये वाले क्रॉच भी एक दूसरे के सामने रखने हैं और यहाँ से पिन लगा देनी है। इसके बाद हमने साइड में से भी पिन लगा देंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पर हमने पिन लगा दी है। देखिए अब जो हमने पिन लगाई है तो यहाँ से हमने हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरी गोलाई में इसको सिल देना है इस तरह से। इसके बाद अब हमने इसकी बेल्ट बनानी है। तो देखिए बेल्ट के लिए क्या करेंगे, पहले हम चेक कर लेंगे कितनी इसकी रेडी बेल्ट है। तो यहाँ पर इसकी रेडी जो है वो 27 है। तो देखिए मैंने यहाँ पर लाइनिंग वाला फैब्रिक लिया है। तो इसको हमने 28 इंच पर कट करना है, एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो यहाँ से हम एक, एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे जो सीमिंग अलाउंस में चला जाएगा। इसके बाद इसको हमने डबल फोल्ड करना है और यहाँ से कट कर लेना है।
तो फ्रेंड्स, बेल्ट की जो चौड़ाई है वो 28 इंच है और जो लंबाई है वो 4 इंच है। अब हमने यहाँ से इसको सिल लेना है दोनों सिरे। इसके बाद हमने इस बेल्ट को चाहे तो आप अंदर की तरफ से भी लगा सकते हैं और आप चाहें तो इसको बाहर की तरफ से भी लगा सकते हैं। आप दोनों तरह से किसी भी तरह से लगा सकते हैं। तो पहले मैं यहाँ से आपको बाहर की तरफ से रख के दिखा रही हूँ, आप इस तरह से भी सिल सकते हैं और आप इस तरह से अंदर से भी रख कर सिल सकते हैं। तो मैंने अंदर से रख कर सिला है। अब ये हमारी जो बेल्ट है वो बाहर आकर टर्न होगी। इसके बाद हम इसकी इलास्टिक लेंगे। तो इलास्टिक लेने का जो मेजरमेंट है, जितनी भी कमर है उसमें से हमने 4 इंच माइनस करने हैं। जैसे मेरी कमर 32 है तो मैं उसमें से 4 इंच माइनस करूँगी, जो हो जाएगा 28 इंच। अब यहाँ से हमने इसको कट कर लेना है। इसके बाद हमने इसके दोनों सिरों को अच्छे से सिल देना है यहाँ से। आप चाहें तो बेल्ट फोल्ड करने के बाद भी इलास्टिक इंसर्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो इस तरह से भी अपनी बेल्ट को लगा सकते हैं, यानी फोल्ड करते हुए ही आप इलास्टिक इसमें रख के सिल सकते हैं इस तरह से। तो हम यहाँ से इसको सिल देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से देखिए हमारी जो बेल्ट है वो लग चुकी है और बेल्ट के मिडिल में भी हमने अच्छे से एक सिलाई लगा ली है और सारी हमारी जो गैदरिंग है बेल्ट की वो इक्वली आ गई हैं। इसके बाद देखिए जो हमने नीचे बॉटम में सिंगल फोल्ड किया था, यहाँ पर हमने ट्रायंगल लेस लगानी है। तो उसको हमने किस तरह से लगाना है वो देखिए, राइट साइड में हमने अपना प्लाजो रखा है और हमने लेस को इस तरह से रखना है। ये हमारी राइट साइड है और ये रॉन्ग साइड है ऊपर की तरफ, यहाँ से हमने इसको सिल देना है। इसके बाद इसको हमने अंदर की तरफ फोल्ड करना है और एक किनारे पर स्टिच लगा देनी है। तो इस तरह से हमारे प्लाजो का बॉटम बहुत ही आसानी से फोल्ड भी हो जाएगा और इसमें ट्रायंगल लेस भी लग जाएगी। तो लीजिए हमारा प्लाजो बिल्कुल तैयार है। इसके बाद हमने इसकी kurti तैयार करनी है। तो kurti के लिए हमने अपनी लाइनिंग वाली kurti कट कर ली है। लाइनिंग वाली kurti कैसे कट करते हैं उसका वीडियो मैं अपने चैनल पर पोस्ट कर चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या मैं वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने लाइनिंग वाली kurti को कट करना और सिलना बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है। अब देखिए हमने अपनी जो kurti है, फ्रंट वाला पार्ट है हमारी kurti का, उसको हमने डिज़ाइन करना है। तो कैसे करेंगे, सेंटर में एक मार्क करेंगे और इस मार्क को बिल्कुल सीधा स्ट्रेट कर देंगे। तो मैं यहाँ पर स्केल की हेल्प से बिल्कुल सीधा मार्क कर दूँगी ऐसे। इसके बाद जो हमारा सेंटर का मार्क है, यहाँ से हमने 2 इंच पर मार्क करना है और हमने फिर 2 इंच मार्क करना है और इसी तरह से हमने 6 टाइम 2-2 इंच पर मार्क कर लेना है। तो देखिए हमारे 6 पॉइंट हो चुके हैं। इसके बाद हमने इंची टेप को तिरछा करके इस तरह से रखना है इस वाले पॉइंट पर, जो हमारा कंधे वाला पॉइंट है यहाँ से। इसके बाद यहाँ से हमने 2 इंच नीचे की तरफ मार्क करना है। अब इन दोनों पॉइंट को हमने लाइन अप कर देना है इस तरह से। अब बिल्कुल इसी तरह से हम 2-2 इंच पर मार्क करते जाएंगे और इन दोनों पॉइंट को लाइन अप करते जाएंगे ऐसे।
तो फ्रेंड्स, वीडियो में कोई ऐसी बात जो मैं आपको अच्छे से नहीं समझा पा रही हूँ, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब यहाँ देखिए मार्किंग हमारी हो चुकी है। इसके बाद हमने अपनी गोटा पट्टी ली है, ये बारीक वाला गोटा है हमारा। अब इस गोटे को हमने बिल्कुल इस मार्किंग पर सीधा सीधा रखकर सिल देना है इस तरह से। तो हमने यहाँ पर सिक्स लाइन बनाई है, सिक्स लाइन पर हमने गोटा लगा देना है। इसके बाद देखिए हमारी kurti की लेंथ कम है तो उसको इंक्रीज़ करने के लिए मैंने आठ इंच की पट्टी ली है। तो ये पट्टी की चौड़ाई हमारी साढ़े आठ इंच है। रेडी होने के बाद ये आठ इंच हो जाएगी और लंबाई इसकी दामन के बराबर रहेगी। इसके बाद हमने इस पर भी सीधा सीधा गोट, गोटा पट्टी लगा देनी है। तो लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी ये नेक में भी गोटा पट्टी लग गई है और दामन में भी हमने इस तरह से गोटा पट्टी लगाकर तैयार कर लिया है। जो हमारी आठ इंच की पट्टी थी उस पर हमने बीच में गोटा पट्टी लगाई है और ऊपर और नीचे हमने ट्रायंगल लेस लगाई है। अब देखिए यहाँ पर हमने बटन लगाकर इसको इस तरह से सेट कर देना है। इसके बाद हमने बिल्कुल इसी तरह से kurti का जो बैक वाला पार्ट है उसका दामन भी हमने इसी तरह से तैयार कर लिया है, क्योंकि इस इसकी भी हमने लेंथ बढ़ानी है तो इसका दामन भी हमने बिल्कुल इसी तरह से तैयार किया है। और जो स्लीव की हमारी मूरी है उसको भी हमने इसी तरह से तैयार किया है जिस तरह से हमने दामन की सीधी सीधी पट्टियाँ लगाई हैं गोटा की। तो फ्रेंड्स ये बहुत इजी है, सिंपल सा गोटा हमने सीधा सीधा रखकर सिल देना है। इसके बाद हमने इसका नेक हैम करना है। तो देखिए लाइनिंग का और kurti का हमारा नेक कटा हुआ है, दोनों को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखेंगे। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और रॉन्ग साइड दोनों की बाहर की तरफ रहेगी। अब हमने यहाँ से वन फुट का मार्जिन लेते हुए एक सिलाई लगानी है और छोटे-छोटे नॉचेज लगाकर इसको राइट साइड में टर्न कर देना है। और इसी तरह से हमने अपना बैक वाला नेक भी तैयार कर लेना है। तो उसका नेक भी सेम इसी तरह से कट हुआ है। ये नेक मैंने बोट नेक कट किया था। अब इसको भी हमने इसके ऊपर इसी तरह से रखकर सिल लेना है। इसके बाद हमने नॉर्मल अपनी kurti जिस तरह से सिलती है उसी तरह से हमने इसको तैयार कर लेना है और इसके साथ हमारी ये kurti तैयार हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी ये kurti देखिए तैयार हो गई है विद palazzo. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आपके पास इस तरह का कुछ मटेरियल है तो आप इस डिज़ाइन को एक बार ट्राई ज़रूर करें। बनने के बाद ये बहुत ही ब्यूटीफुल हमारी ड्रेस तैयार हो गई है। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.